प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई कॉमन सर्विस सेंटर वाहन कोरोना काल में लोगों के लिए कारगर सिद्ध हो रही है। इस वाहन के माध्यम से स्वास्थ्य विभाग गांव-गांव जाकर लोगों के कोरोना टेस्ट कर रहा है। साथ ही गाँव के लोगों को कोविड 19 से अपना बचाव किस तरह से करना है, उसको लेकर भी ये वाहन लोगों को जागरूक कर रहा है। प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई कॉमन सर्विस सेंटर वाहन कोरोना के मरीजों के टेस्ट कर रही हैं। कंडाघाट क्षेत्र में कोरोना के मामलों में कमी देखने को मिल रही है। इसी कड़ी में कॉमन सर्विस वाहन के माध्यम से कंडाघाट के तहत पड़ने वाली ग्राम पंचायत झाझा में स्वास्थ्य विभाग की टीम द्वारा पंचायत के 70 लोगों के कोरोना टेस्ट किए गए। इस दौरान सभी लोगों की टेस्ट की रिपोर्ट नेगेटिव आई, जो कि पंचायत सहित क्षेत्र के लिए राहत की खबर है। ये टेस्ट स्वास्थ्य पर्यवेक्षक जयंत शर्मा की देखरेख में किए गए। पहले क्षेत्र के लोगों को अपना कोरोना टेस्ट करवाने के लिए सिविल अस्पताल कंडाघाट आना पड़ता था। इस दौरान लोगों को पूरा दिन लग जाता था, लेकिन जब से कॉमन सर्विस सेंटर वाहन सरकार द्वारा चलाया गया है, तब से लोगों के घर द्वार पर ही कोरोना के टेस्ट किए जा रहे हैं। पूर्व प्रधान झाझा पंचायत योगेंद्र वर्मा ने प्रदेश सरकार द्वारा कॉमन सर्विस वाहन चलाए जाने को लेकर प्रदेश सरकार का आभार जताया है।
आभारी हूँ प्रदेश सरकार का और स्वास्थ्य विभाग का कि आज सीएससी वैन जो है वो हमारी ग्राम पंचायत झाझा में आई जिस, जिसके साथ सुपरवाइज़र श्री जयंत शर्मा जी, अश्विनी कुमार जी, मैं इनका भी आभारी हूँ कि और इन्होंने आज जो है ग्राम पंचायत झाझा में कोरोना के टेस्ट किए, जिसमें से सत्तर लोगों ने टेस्ट करवाए और सारे जो है वो नेगेटिव आए हैं। हम आभारी है प्रदेश सरकार के कि उन्होंने घर घर जाकर ऐसी सुविधाएँ जो है लोगों को दे रहे हैं। और मैं अपील करता हूँ, लोगों से भी यह अपील करता हूँ कि वह सभी लोग इसमें बढ़ चढ़ कर भाग लें और अपने टेस्ट करवाएँ। अभी ये दूसरी लहर थी, तीसरी लहर इससे भी ज़्यादा जो है वो ख़तरनाक होने वाली है, तो इसमें कोई भी ऐसा ना रहे कि हम, हम घर पे रहेंगे, हम टेस्ट नहीं करवाएंगे। तो आप टेस्ट करवाएं और उचित दूरी रखें, मास्क पहनें, सैनिटाइज़र का उपयोग करें और साथ ही दूसरों को भी टेस्ट करवाने के लिए प्रोत्साहित करें। मैं धन्यवाद करता हूँ जयंत जी का और अश्विनी जी का।
सिटी चैनल के लिए कंडाघाट से Lalit Verma की रिपोर्ट।